हलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे आलू मैथी की सबजी जो की कुई क्रेसिपी है खाने में बहुत स्वाधिश्ट बनती है ये तो चलो आज हम इसे बनाते हैं ये हमने मैथी ली है इसको 3-4 पानी से धो लिया है और बारीक भी काट लिया है इस आलू हमने इस शेप में रखे हैं इसके लिए एक प्याज दो हरीमेच दो कलिया लैसन की लिए है और साथ में फ्रेश कोकोनट को ग्रेट किया है ये देखिए तो चलिए बनाते हैं कडाई गरम हो गई है उसमें हमने 3 छोटी चमज तेल डाला है अब हम इसमें डालेंगे जीरा आदी छोटी चमज जीरा डाला है तो जीरा हमारा तड़ा गया है इसमें डालेंगे हरी मिर्च लेसन और कटा हुआ प्याज इसको हम चला लेंगे अभी देखिए इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया है लाइफ ब्राउन कलर आ गया तो अब हम इसमें डालेंगे आलू मैथी आलू आप किसी भी शेप में काट सकते हैं या आपकी मर्जी है अब हम इसे 2-3 सेकंड चलाएंगे क्योंकि मैथी बनने के बाद थोड़ी हो जाती है देखिए जैसे इसको स्टीम लगी और ये गरम हुई वैसे ही ये कम हो गई दो सेकंड तक चलाएंगे इसको अब इसमें एड करेंगे हल्दी आदी छोटी चमच हल्दी बाकी कुछ हमें और मसाले एर नहीं करना है हमने हरी मिर्च का फ्लेवर दिया है इसमें इसलिए लाल मिर्च भी नहीं डालेंगे गरम मसाला भी नहीं डालेंगे धनिया पाउडर भी नहीं डालेंगे सिर्फ हल्दी डालेंगे अब हम इसमें डालेंगे आधा चमश नमक खाना बनाना कोई रॉकेट साइंस तो है नहीं अगर आप थोड़ा बहुत जादा कम करते हैं तो कुछ फरक नहीं पड़ता है पर थोड़ी चीजों का ध्यान रखना पड़ता है जिसे नमक खाने में ज्यादा नहीं होना चाहिए ज्यादा कम भी नहीं होना चाहिए तो अब हमने इसको अच्छे से चला लिया है गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे और इस पर धक्कल लगा देंगे दो मिनिट बाद हम खोल कर चेक करेंगे हमारी सबजी अभी बनी नहीं है फिर हम इसको ढखकर लगा देंगे और दो मिनिट बाद देखेंगे देखेंगे सबजी बन गई है यह देखेंगे इसको हम अच्छे से चला देंगे आलू हमारे गल चुके है अब डालेंगे हम इसमें शुगर दो पिंच शुगर डाली है यह ऑप्शनल है आपको अच्छा लगे तो डाली है नहीं अच्छा लगे तो मठ डाली है पर इसमें एक बैलेंस हो जाता है हलकी सी मिठास आती है बहुत ज़्यादा नहीं डालना नहीं तो सबजी मीठी हो जाएगी फ्रेश कोकोनट डालेगे यह आपके मरजी के उपर है आपको अगर कोकोनट ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा डाल सकते हैं नहीं तो इसके भी कर सकते हैं पर आप बना कर देखिए इस सबजी का स्वाद बहुत टेस्टी रहता है यह देखिए हमारी आलू मैथी की सबजी बनकर तयार हो गई अगर आपको यह रैसी भी पसंद आई हो तो आप लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए आप इसको मैथी, पराठा डाल चावल किसी के भी साथ खा सकते हैं